Hello friends, welcome to guys to our YouTube channel home study I Q पे। आज के हमारा जो टॉपिक है General Knowledge. तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं general knowledge related G K question and answer के बारे में, जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है और आने के चांसेस भी है। सो, दोस्तों हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब बटन के राइट साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ठीक है। सो दोस्तों हमारे चैनल की जो न्यू सब्सक्राइबर है उन लोगों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ हमारे चैनल की जो पुराना G K G S and science video देखना मत भूलिएगा, वो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी आप लोगों को। और शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो देखते हैं जब हमारा पहला सवाल है what is green house effect. So देखते हैं इसका आंसर क्या है, increase in global temperature. So global temperature की इंक्रीज होने की वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। तो ब्रीफली एक्सप्लेन कर देते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या हुआ है। सो ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है, जैसे कि हो गया सी ओ टू, नेक्स्ट है methane C H four, next है नाइट्रस ऑक्साइड। ये तीनों गैस की वजह से स्पेशली होता है। उसके बाद फ्लोरीन रिलेटेड जो गैस होता है, फ्लोरीन रिलेटेड गैस, या फिर आप कह सकते हो तो जो कि ओजोन, ओजोन भी एक ग्रीन हाउस गैस है। और नेक्स्ट है वाटर वेपर, वाटर वेपर भी ग्रीन हाउस गैस है। सो इन सभी गैसों की वजह से क्या होता है कि ये जो सोलर से जो टेम्परेचर, सोलर से जो सोलर रे जो हमारा सनलाइट जो आता है हमारी धरती में, उससे वो ज़्यादातर रेडिएट नहीं हो पाता, ठीक है। वो उन सभी गैसों में क्या होता है, घटना क्या होता है कि गैस उसे एब्जॉर्ब करके रख लेता है और इस वजह से क्या है कि ग्लोबल टेम्परेचर राइज हो रहा है। सो जितना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड या फिर जितना ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस मौजूद होगा हमारी हमारी इकोसिस्टम में या फिर हमारी एयर में, हमारी प्लांट की एयर में, सो उतनी ज़्यादा उतनी ज़्यादा टेम्परेचर राइज होगा। सो ये इस जो ये जो इफेक्ट है ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से जो टेम्परेचर राइज होने की जो इफेक्ट है, इसे सिंपली ग्रीन हाउस आंकड़ा अभी। नेक्स्ट है नंबर थ्री, देखते क्या है। India's first national centre for marine biodiversity is located which city in India. So यह इंडिया की फर्स्ट जो national centre for marine biodiversity एक कॉर्पोरेशन या ऑर्गेनाइजेशन इंडिया की कहाँ पे, कौन सी सिटी में मौजूद है? जामनगर, गुजरात, गुजरात में है जामनगर। जामनगर में और भी एक है। और ये रिलायंस का सबसे बड़ा जो रिफाइनरी है, जो जब ये स्टार्ट हुआ था सब दुनिया की सबसे बड़ी, वर्ल्ड की सबसे बड़ी पेट्रोलियम रिफाइनरी प्लांट था जामनगर में। देखते हैं नेक्स्ट सवाल क्या है। नेक्स्ट है number four, when the world biodiversity day is observe. So world biodiversity day कब ऑब्जर्व किया जाता है या फिर कब मनाया जाता है? May twenty two. Next है नंबर फाइव। और यहाँ पर एक बात कर लेते हैं, बायोडाइवर्सिटी एक्चुअली है क्या? सो, अगर बायोडाइवर्सिटी की अगर बात की जाए तो बायोडाइवर्सिटी है simply it's a variety of planet, variety of plant and animals lives. So so डिफरेंट डिफरेंट प्लाने प्लांट या फिर डिफरेंट मतलब है डिफरेंट पौधे या डिफरेंट एनिमल की जो वैरायटी है, इसे सिंपली बायोडाइवर्सिटी कहा जाता है। किसी भी ये, किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया में हो सकता है। नेक्स्ट है नंबर फाइव। नंबर फाइव देखते क्या है, where is the headquarter of the United Nation Environment Programme. So U N E P, United Nation Environment Programme या फिर यूनेप का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, देखते हैं। नाइरोबी। नाइरोबी जो है वो एक वो एक सिटी है और केन्या में है, केन्या का कैपिटल भी है, ठीक है। केन्या जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है। नेक्स्ट है number six, where is the National Centre for Disaster Management और in short N C D M located. So N C D M कहाँ पर है? न्यू दिल्ली, इंडिया की कैपिटल। नेक्स्ट है number seven, where is the headquarter of the Green Peace International located. So Green Peace International कहाँ पर है, देखते हैं। एम्स्टर्डम जो कि नीदरलैंड की कैपिटल, ये एक नीदरलैंड जो कि एक यूरोपियन कंट्री है, दोनों नाम तो सुना होगा। Next number eight, when was India's first national action plan on climate change release. So India की first national action plan on climate climate change कब रिलीज हुआ था? दो हज़ार आठ में। और हाल ही में दो हज़ार अठारह में एक पैक्ट साइन किया, ये सिर्फ इंडिया नहीं, इंडिया ने बहुत सारी कंट्री ने एक पैक्ट साइन किया था पेरिस में, फ्रांस की कैपिटल पेरिस में एक साइन हुआ था क्लाइमेट चेंज रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट है number nine, which is the most stable ecosystem. So most stable ecosystem क्या है? मैरिन, ओशियन। सो ओशियन समुद्र की जो इकोसिस्टम है वो सबसे स्टेबल माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है नंबर टेन, देखते क्या है, the Bhopal gas tragedy of nineteen eighty four was due to the leakage of which gas. So nineteen eighty four में जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ था उसकी कारण क्या, कौन सी गैस था, कौन सी गैस की लीकेज की वजह से ये गैस ट्रेजेडी हुआ। सो, इसकी वजह से एक्चुअली मोर देन तो मोर देन थ्री थाउजेंड लोगों की स्पॉट डेथ हो गया था अभी तभी, और बहुत लोग इंजर हुए थे, हॉस्पिटलाइज करना पड़ा था बहुत बहुत से लोगों को। सो, एक बहुत ही बड़ा गैस ट्रेजेडी था वो, सिर्फ इंडिया में नहीं पूरी वर्ल्ड में। सो, इस जिस गैस की वजह से हुआ था उसका नाम है मिथाइल आइसोसाइनाइड, जिसका फार्मूला है C two H three N, ठीक है। इस गैस की वजह से हुआ था, ये अभी इंडिया में इलीगल है, ठीक है। नेक्स्ट है number eleven, which is the responsible for turning Taj Mahal into yellow colour. So कौन सा चीज़ ऐसा है, या फिर गैस भी कह सकते हो, कौन सा गैस रिस्पॉन्सिबल है ताजमहल को येलो कलर में कन्वर्ट करने की वजह से। सो येलो कलर में ताज क्यों कन्वर्ट हो रहा है, इसके कारण क्या है? Sulphur dioxide. Sulphur dioxide बहुत ही एक डेंजरस और बहुत ही टॉक्सिक गैस है सल्फर डाइऑक्साइड, जिसने जो एक्चुअली जो रीज़न है जिस कारण से ताजमहल कलर येलो हो, हो रहा है, उसके कारण एक्चुअली एसिड रेन है। सो सिर्फ और एसिड रेन की वजह से ही वो उसकी जो वाइट मार्बल है वो डैमेज हो रहा है। सो, इसके बारे में बाद में बात करूंगा, और भी एक क्वेश्चन है एसिड रेन रिलेटेड। सो देखते हैं नेक्स्ट सवाल क्या है। नेक्स्ट है number twelve, which uh, district has become the India's first district to have hundred percent solar power health center? So India की कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जो इंडिया की फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट है जो हंड्रेड पर हंड्रेड परसेंट सोलर पावर से हेल्थ सेंटर को चला रहा है, वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? डिस्ट्रिक्ट का नाम है सूरत, जो कि गुजरात में है। वो हंड्रेड परसेंट सोलर पावर को यूज़ करते हुए पूरी हेल्थ सेंटर को चला रहा है अभी। नेक्स्ट है number thirteen, which smart cities has become India's first city to run on hundred percent renewable energy during daytime? So India की कौन सा सिटी है स्मार्ट स्मार्ट सिटी जो कि नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया था स्मार्ट सिटी। सो इंडिया के कौन सी स्मार्ट सिटी है जो कि फर्स्ट सिटी भी है जो हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी को यूज़ कर रहा है डे टाइम में, not night, day time में। उसका नाम क्या है? दीव। दीव जो है एक सिटी जो दमन दीव में है। दमन दीव नो एक स्टेट नहीं है, एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी, इंडिया की एक यूनियन टेरिटरी दीव, दमन दीव, उसके अंदर एक सिटी सिटी है दीव। उस सिटी में हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी को यूज़ किया जा रहा है डे टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट है number fourteen, when was launch the national forest policy? So national forest policy कब लॉन्च हुआ था? नाइनटीन एटी एट, एक फॉरेस्ट पॉलिसी है, ठीक है, नाइनटीन एटी एट में लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट है number fifteen, how much present how much sorry how much percent of fresh water is present in on the earth? So earth में कितने फ्रेश वाटर मौजूद है, कितने परसेंट फ्रेश वाटर मौजूद है, देखते हैं टू पॉइंट फाइव परसेंट, जो कि वर्ल्ड की टोटल एंटायर जो वाटर है उसमें से टू पॉइंट फाइव परसेंट ही सिर्फ पीने लायक है, बाकी ना है संरक्षित करना है, ठीक है। Next number seventeen, which sanctuary in India is famous for rhinos rhinoceros? So rhinoceros का मतलब क्या है? गेंडे, ठीक है। सो कौन सा सेंचुरी है या अभयारण्य है इंडिया में, कौन सा अभयारण्य है जो राइनोज के लिए फेमस है, या फिर आप कह सकते हो कि राइनो या फिर राइनो को कंजर्व किया जाता है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि एक बहुत ही फेमस पार्क है आसाम में, आसाम में आसाम में है, ठीक है। नेक्स्ट है number eighteen, Who was the pioneer of Chipko movement? So बात करते हैं चिपको मूवमेंट के बारे में, तो उसके पहले इसका आंसर देखते हैं देख लेते हैं इसका। तो क्वेश्चन का मतलब यही है कि चिपको मूवमेंट जो हुआ था नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, उसका पायोनियर कौन थे या फिर लीडर, लीडर भी कह सकते हो, लीडर कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है। सो चिपको मूवमेंट क्या देखते हैं, चिपको मूवमेंट एक मूवमेंट है, आंदोलन है, जिसके जिसमें क्या हुआ था कि जो हिमालयन जो फॉरेस्ट था उसे काटने से उसे बचाना है, क्योंकि फॉरेस्ट अगर काट लिया जाए तो उसे क्या होगा, अगर पेड़ काट लिया जाए तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, जो कि सॉइल इरोजन का प्रॉब्लम है और फिर इतने सारे पॉपुलेशन है उसे ऑक्सीजन कौन देगा। सो सो जो कि फॉरेस्ट एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है सभी इंसानों के लिए, सभी प्लानट की सभी बहुत सारे एनिमल के लिए, बहुत सारी स्पेसीज के लिए। सो इसीलिए चिपको मूवमेंट में क्या किया गया, जो जो उस आंदोलन की जो उस आंदोलन की जो लीडर्स थे और जो फॉलोअर्स थे उन सभी ने मिलकर क्या किया, सभी जो हिमालयन एरिया की जो सभी फॉरेस्ट थे, सभी सभी जो पेड़ थे, सभी पेड़ को घेर के खड़े रह गए। तो इसके वजह से क्या हुआ कि पेड़ को कटने से बचा बचा जा, जा सका। इसके वजह से बहुत सारे पेड़ कटने मतलब कटा नहीं गया और इस मूवमेंट एक सक्सेसफुल मूवमेंट था, ठीक है, जिस वजह से हिमालय की जो बहुत सारी पेड़ कटने से बच गया। सो ये मूवमेंट नाइनटीन सेवेंटी थ्री में हुआ था, लीडर था सुंदरलाल बहुगुणा। नेक्स्ट है number nineteen, which layer is absorbed ultraviolet radiation from the sun? So sun से कौन सा लेयर है जो अल्ट्रावायलेट रे या फिर यूवी रे को एब्जॉर्ब करता है, वो है stratosphere. So stratosphere, so different layer है इंडिया, सॉरी इंडिया में नहीं <laughs> ईयर में। सो बहुत बहुत सारी लेयर है, जैसे ऐसा ये हो, ये हो गया, ये हो गया सी लेवल, यहाँ से फर्स्ट जो फिफ्टी किलोमीटर जो है, sorry first ten first ten kilometre, first ten to twenty kilometre almost होगा, फर्स्ट टेन किलोमीटर ही होगा, फर्स्ट टेन किलोमीटर है ट्रोपोस्फियर, उसके बाद है उसके बाद फिफ्टी किलोमीटर हो, होगा स्ट्रेटोस्फियर, उसके बाद भी है ozonosphere, ionosphere, mesosphere, exosphere, metrosphere, बहुत सारी है, ठीक है। और जो ट्रोपोस्फियर स्ट्रेटोस्फियर है, स्ट्रेटोस्फियर जो ट्रोपोस्फियर की ऊपर की भाग है, जहाँ पर एक्चुअली स्ट्रेटोस्फियर में जो प्लेन प्लेन वहाँ पर ही उड़ाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर बादल नहीं होता और वहाँ पर बादल भी नहीं रहता और वहाँ पर पानी भी नहीं होता, ठीक है। तो इसीलिए स्ट्रेटोस्फियर तो सो मैं जो रीज़न नहीं बताया कि रीज़न रीज़न यही है कि स्ट्रेटोस्फीयर में एक लेयर रहता है, वो है ozone layer. Ozone layer ozone layer में क्या होता है, ओजोन अल्ट्रावायलेट रे को एब्जॉर्ब कर लेता है। एब्जॉर्ब करने की वजह से वो वो अर्थ की अर्थ की अर्थ की निचले हिस्से में नहीं आ पाता और उस वजह से हम सभी सेफ रहते हैं। और यूवी रे हमारी ह्यूमन स्किन के लिए बहुत ही डेंजरस है। नेक्स्ट है number twenty, during the past century the temperature of earth has increase by. So पिछले दशक में, पिछले पिछले सेंचुरी से अर्थ की टेम्परेचर कितना राइज हुआ ऑन एवरेज, इसका आंसर है zero point six degree. Next है number twenty first, forest are example of which type of ecosystem. So ecosystem बहुत सारी है, बहुत सारी क्लासिफिकेशन है। सो सो फॉरेस्ट कौन सा इकोसिस्टम का हिस्सा है, देखते हैं, नेचुरल इकोसिस्टम। नेक्स्ट है number twenty two, the acid rain caused by environmental pollution happen due to which gas. So इसका मतलब यही है कि एसिड रेन जो कि एनवायरनमेंट एक एनवायरनमेंट का एक पॉल्यूशन है, जो कि कौन सी गैस की वजह से होता है। सो ये nitrous oxide and sulphur dioxide की वजह से होता है। सो नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जो गैस है, मैंने पहले भी इसके बारे में बात किया था, sulphur dioxide and nitrous oxide. So nitrous oxide जिसका फॉर्मूला है N two O and sulphur dioxide जिसका फार्मूला है S O S O two. So इन दोनों गैस की वजह से एसिड रेन होता है और एसिड रेन की वजह से बहुत सारी ये ज़मीन है जहाँ पर खेती होता है, बहुत सारे अनाज को डैमेज कर ले डैमेज करता है। और जैसे कि बहुत सारी मोनूमेंट है, बहुत सारे हिस्टोरिकल मोनूमेंट हो या फिर ताजमहल जैसे हिस्टोरिकल एक आइकॉन हो, वो सभी को डैमेज करता है एसिड रेन, ठीक है। सो एक्चुअली एसिड रेन के बारे में बात करते हैं थोड़ा। सो एसिड रेन कैसे होता है? एसिड रेन एक्चुअली बात यही है कि एसिड रेन की वजह दोनों दोनों स्पेशली दोनों गैस है, in nitrous oxide and sulphur dioxide, N two O and S O two. क्या होता है, अगर एयर में अगर नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ज़्यादा मात्रा में रहेगा तो क्या होगा, सो जब बारिश की पानी जब जब धरती में आता है, जब क्या होता है कि एयर में अगर नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड रहेगा, मौजूद रहेगा, सो नाइट्रस ऑक्साइड और nitrous diox nitrous oxide and sulphur dioxide पानी के साथ एक रिएक्शन होगा। रिएक्शन की वजह से nitrous oxide will be turn into nitric acid H N O three. Nitrous oxide पानी के साथ मिलकर क्या हो जाएगा, नाइट्रस नाइट्रिक एसिड बन जाएगा। So nitrous oxide turn into nitric acid and जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो सल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा। सल्फ्यूरिक एसिड मतलब H two S O four. So पानी के साथ मिलके ये sulphur dioxide sulphuric acid बन जाएगा। सो दोनों ही बहुत ही डेंजरस एसिड है। और जो ये जो H two S O four इसके साथ अगर मार्बल की अगर वाइट मार्बल की अगर रिएक्शन होगा तो उससे वाइट मार्बल डैमेज होगा, ठीक है।
यही है रीज़न, यही रीज़न है इस वजह से ताजमहल और बहुत सारी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट डैमेज हो रहा है एसिड रेन की वजह से। एसिड रेन जो कि nitrous oxide and sulphur dioxide N two N S O two, ये दोनों गैस की वजह से होता है। अगर इसे एयर में मौजूद रहेगा तो एसिड रेन होगा। नेक्स्ट है number twenty three, which gas contributes the maximum to the phenomena of global warming. So कौन सा गैस सबसे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग के कारण है? Methane, C H four, C H four methane सबसे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग के कारण मीथेन गैस है। नेक्स्ट है number twenty four, a narrow zone where land, water and air interact is called. So एक नैरो जोन है जहाँ पर ज़मीन है, पानी है और वायु है, मिलके एक जोन बनाता है। इस जोन को क्या कहते हैं? बायोस्फीयर, बायोस्फीयर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है number twenty five, when is the World Environment Day celebrated. So World Environment Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसका आंसर है fifth June. So fifth June World Environment Day celebrate किया जाता है। नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी सिक्स, देखते हैं क्या है। What is the full form of N G T? N G T का फुल फॉर्म क्या है? National green tribunal. सो देखते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल क्या है। एक्चुअली नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक एक्ट है, एक ट्रिब्यूनल एक्ट, जिसमें क्या हुआ था, एक टू थाउजेंड टेन में इसे पार्लियामेंट से पास किया गया था इंडिया में। सो और इस एक्ट की वजह से क्या होगा कि वो एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट में कोई भी अगर पॉल्यूशन होता है किसी भी कारण, किसी फैक्ट्री के कारण या फिर किसी कि कोई भी हो कि कोई भी ह्यूमन मेड कारण, ह्यूमन मेड कॉज की वजह से अगर कोई एनवायरनमेंट को अगर डैमेज हो रहा है किसी गैस की वजह से या फिर किसी भी किसी भी दूसरी टाइप के एलिमेंट की वजह से, सो इसे रोकने के लिए इस एक्ट को पास किया गया था टू थाउजेंड टेन में, पार्लियामेंट में पास किया गया था नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। सो इसके कारण क्या होता है, इसका एक ही चीज़ में याद रखना जरूरी है कि इसके कारण से क्या हुआ कि एनवायरनमेंट में कोई पॉल्यूशन या फिर कोई डैमेज होता है तो इस एक्ट की मदद से उसे उसे ये सज़ा दिया सज़ा दिया सज़ा दे सकते हैं, यही एक इस एक्ट के कारण है, ठीक है। Thank you thank you for watching this video.